नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। पावर स्टॉक्स में तूफानी तेजी चल रही है और अभी तक जिस शेयर को लेकर, जिस स्टॉक को लेकर सबके मन में कोई ना कोई डाउट था ना, आज सब क्लियर हो गए हैं। Tata Power के बारे में बात करने जा रहा हूं मैं आप सभी के साथ। आज जो इस स्टॉक ने करिश्मा किया है, इस पे हमें तो पूरा भरोसा था कि ये करेगा ही करेगा, लेकिन निवेशकों का कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस बीच-बीच में हिल जाता था, जिसको मैं पूरी कोशिश करता था कि वो बनाए रखूं और वीडियो बनाता था। इस बीच में ट्रोलिंग भी बहुत हुई, बट ठीक है, ये सब मार्केट का एक पार्ट है। अगर कहीं से जब सही चीज निकलती है तो सपोर्ट और प्यार भी बहुत मिलता है, तो जब गलत निकलती है तो ट्रोलिंग भी होती है। और ये मेरी नहीं, ये मार्केट में कितना बड़ा दिग्गज ही क्यों ना हो, अगर किसी की वजह से किसी का नुकसान हुआ है तो फिर उसको ट्रोलिंग झेलनी पड़ेगी, ये मार्केट का नियम है। लेकिन जो है वो छोड़ते हैं, अभी आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा Tata Power में आज हुआ क्या है ऐसा जो इतनी बड़ी तेजी आई है। तो कुछ भी नहीं हुआ, हो तो पहले से रहा है, तेजी आ जाई है, हो तो पहले से रहा है। आप कंटिन्यू देख रहे हो कंपनी को ऑर्डर्स मिल रहे हैं। आप मेरे को एक ऐसी ऑटो कंपनी बताओ जिसके साथ टाटा टाटा पावर का करार ना हो। आप ये देखो कि रियल एस्टेट जो बिल्डिंग बन के खड़ी हो रही है, उन, उन बिल्डिंगों में इनका पार्टनरशिप हुई जा, करी जा रही है कि आप हमारी बिल्डिंग में चार्जिंग स्टेशंस लगा दो। गाड़ियां चार्ज हो रही हैं सोसाइटी में पार्किंग के अंदर, और ईवी चार्जिंग स्टेशंस जो लगा रहा है वो Tata Power लगा रहा है। आप देखो कि पूरे के पूरे चार्जिंग स्टेशंस को लीड करने का काम कौन कर रहा है। मैं आपके साथ कह रहा हूं पच्चीस हजार लगा चुकी है कंपनी, आगे के इतने प्लान है उतने प्लान है। ये सारी चीजें कोई बेकार थोड़ी जानी थी, आगे पीछे होकर इससे रेवेन्यू और प्रॉफिट ही जनरेट होना है। कंपनी खुद कह रही है कि हम दस हजार बारह हजार करोड़ का केपेक्स करेंगे, हम महाराष्ट्र सरकार के साथ हाइड्रो प्रोजेक्ट के लिए तेरह हजार करोड़ का करार कर रहे हैं, हम अगले तीन वित्तीय वर्ष में साठ हजार करोड़ का निवेश करेंगे। तो ये सब चीजें कहां से होंगी? ये सब चीजें तब होंगी जब कंपनी ग्रो करेगी या कंपनी को लग रहा है कि ग्रोथ आएगी, तभी होंगी, ऑब्वियस है। तो सारी चीजें आपके सामने थी, आपके सामने जो नहीं था वो था शेयर का भाव। बार बार 260, बार बार 220, 260, 220, 225, 250, ये रेंज। बट जिसने अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखा, जिसने शेयर के ऊपर भरोसा रखा और होल्ड किया, उसने पैसा बनाया। अगर आप पावर स्टॉक्स में नोटिस करें तो सरकारी कंपनी एनटीपीसी देख लो, अगर आप पावर स्टॉक्स में ध्यान दें तो आप जेएसडब्ल्यू एनर्जी को देख लो, आप अदानी से अदानी पावर देख लो। अदानी ग्रुप तो जरूर पूरा चला है, लेकिन सबसे ज्यादा पैसा अदानी पावर नहीं बनाया है। ये अकेला ऐसा शेयर है जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट से पहले के हाई सबसे पहले निकालता है और उसके बाद सबसे ज्यादा रिटर्न भी यही दे रहा है। हालाँकि अदानी पोर्ट्स ने भी अब तो हाई निकाल दिए, बट अदानी पोर्ट्स हिंडनबर्ग की रिपोर्ट से पहले भी नौ सौ रुपए के करीब का था, आज अगर ग्यारह सौ के पास पहुँचा है तो कोई ज्यादा बीस परसेंट है। लेकिन अदानी पावर चार सौ रुपए का भाव था, आज छह सौ रुपए लग गया ऑलमोस्ट, तो पचास परसेंट ऊपर हो गया ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट तो बड़ी तेजी में रहा है। I think Adani power आज पता नहीं साढ़े पाँच सौ करीब बंद हुआ है कहाँ हुआ है, मैंने ध्यान नहीं दिया, बट हाँ पाँच सौ सत्तर के हाई तो लगे ही हैं कल के आसपास। तो ओवरऑल पावर क्षेत्र में ही डिमांड थी। आपको मैं हर बार मई जून में कह रहा हूं कि पावर की डिमांड हाईएस्ट लेवल पे है। ये सारी कंजप्शन कौन पूरा करेगा? यही तो करेगा। इनका मुंद्रा प्लांट जो कंटिन्यू पर क्वार्टर दो हजार करोड़ का नुकसान करता था, क्योंकि इंडोनेशिया से जो कोयला आता था उसकी कीमत ज्यादा थी। सरकार ने कहा जो एक्स्ट्रा कीमत है हम पे करेंगे, आप हमें बिजली दो और बाहर बेचना है तो बाहर बेच के प्रॉफिट भी बनाओ, लेकिन शेयर का प्राइस नहीं चलता था। आज एक साथ ऐसा फटा है बम कि पूछो मत। क्या ये शेयर अभी खरीदा जा सकता है? इस पे आते हैं आप, लेकिन उससे पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आपने भैया अभी तक एसआईपी स्टार्ट नहीं करी है तो जागरूक बनाओ खुद को और सिप जरूर लगाना। डेली की हंड्रेड रुपीज की सिप आपके लिए पांच लाख दस लाख रुपए दे सकती है, केवल सौ रुपए दिन के। और ये पूरे तीस दिन नहीं जाएंगे, बाईस दिन जाएंगे जब जब बाजार खुलेगा, तो महीने की बाईस सौ रुपए वो ऑलमोस्ट। तो दिन के सौ रुपए पहली बात तो आपकी सेविंग होगी, और दूसरी बात क्या होगा कि उस पर बढ़िया इंटरेस्ट मिलेगा। फंड की बात की जाए तो आपको अपने आप आपकी सेविंग्स के हिसाब से ये रिसर्च करके बताएगी। एप्लीकेशन का नाम है जेड फंड, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे ऐप को, अपनी प्रोफाइल कंप्लीट करेंगे, पैन नंबर चाहिए इसे कुछ नहीं चाहिए, आपका नाम, फादर्स नेम, मदर्स नेम, आपका जो पिन कोड नंबर है एंड आपका बैंक जो आप ऐड करना चाहते हो, then IFSC code, then आपको सिर्फ डेली सिप पे हंड्रेड रुपीज लिखना है। आप ज्यादा करना चाहते हो तो आपको मल्टीपल ऑप्शन दे देगा कि सौ रुपए यहाँ भी लग जाएंगे, सौ यहाँ भी, सौ यहाँ भी। Let's assume आपने दो सौ रुपए की सिप चुनी तो दो सिप लग जाएंगी आपकी सौ सौ रुपए की। आपने सौ चुनी तो सौ की एक। फंड भी गेट रिकमेंडेशन करोगे तो अपने आप बताएगा ये। और वहां पे डेली सिप स्टार्ट करो, आपको कुछ नहीं करना है, बस ये सिंपल सा प्रोसेस है और इसके माध्यम से आप एक अपनी वेल्थ बना सकते हो लंबे समय में। सबसे बड़ी बात यह है कि दिन के सौ रुपये आपको पता नहीं चलेंगे, लेकिन जुड़ते जाएंगे ये, तो ये मेरे लिए बेस्ट लगता है। और इस बीच में कोई प्रॉब्लम आती है तो माई ऐप पे क्लिक करके आप डायरेक्ट मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझे इन द मीन मेरी टीम को। ये आपके लिए एक अपडेट थी। मैं आपको सिर्फ इतना बोलना चाहूंगा कि Tata Power बड़े लंबे समय के बाद टेक्निकली देखा जाए तो कंसोलिडेशन से बाहर निकला है और एक साथ फट गया है, ये डेफिनेटली सच है, लेकिन ये स्टॉक रुकेगा नहीं, ये नहीं रुकेगा, ये साढ़े तीन सौ पहुंच सकता है। अगर कोई डिप आ जाए तीन सौ, तीन सौ पाँच के करीब तो ले लेना, अभी भी मौका है। नहीं आती है तो कोई बात नहीं। आज दिन के दौरान आपको सुबह तीन सौ सात, फिर तीन सौ चौदह, देन तो मैंने भी हाथ खड़े कर दिए कि भैया आप तो हिम्मत नहीं हो रही है। तो ये पूरी डिटेल वीडियो थी, होप आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। जेड फंड की ऐप डाउनलोड कीजिए, अपनी एसआईपी स्टार्ट कीजिए, सौ रुपये दिन से अपनी वेल्थ बनाना शुरू कीजिए। धन्यवाद।